Hey everybody, welcome you all to Mission Competition. मैं राहुल गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारा Practice Set Series चल रहा है bihar daroga 2021 पीटी के लिए, और इस Platform Practice Set Series में हमने Platform का 1 टू लेकर 24 नंबर तक Practice Set कंप्लीट करवा दिया है। सभी का नीचे लिंक दिया गया है। आज का जो Practice Set होगा ये होगा Practice Set नंबर 25, और बिल्कुल ऐसा ही हमने Practice Set एडुटीरिया का भी कंप्लीट करवाया है, जिसका जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां से आप जाकर डायरेक्टली देख सकते हैं। तो आज की जो Practice Set नंबर 25 है, चलिए इसको डील करते हैं। बट डील करने से पहले जितने भी जने आप लोग वीडियो देख रहे हैं, फटाफट से लाइक करें, अपने अटेंडेंस को दर्ज करें और शेयर करना जरूर ना भूलें। शेयर तो करें ही करें, इससे आपका कोई पैसा लगना नहीं है। ठीक, इस Practice Set का जो कट ऑफ होगा वो होगा 72 मार्क्स। बिना देरी किए फटाफट से चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन के दौरान भारत में महिलाओं के अधिकार में सुधार किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए पंडित रमाबाई हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी है हमारा करेक्ट हो जाएगा। ब्रिटिश शासन के दौरान इन्होंने ही भारत में महिलाओं के अधिकार में जो है सुधार करवाया था। ठीक है, पंडित रमाबाई का बचपन का नाम रामा डोंगर था। ठीक है, ध्यान रखें इस बात को। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। मध्यकाल में भारत आने वाले यात्रियों ने अपनी जीवनी लिखी और दरबारी कवियों ने अपने राजाओं की प्रशंसा के लिए कविताएं लिखी। इन साहित्य स्रोतों को जो है डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है वो बताना है यहाँ पे। तो इनको, इस स्रोतों को जो कहा जाता है वो इतिवृत्त कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 3 नंबर देखते हैं क्या बोला जा रहा है। देखिए, शौकत अली और मोहम्मद अली बंधुओं द्वारा भारत में किस आंदोलन का नेतृत्व किया गया था? तो इनके द्वारा भारत में जिस आंदोलन का नेतृत्व करा गया था वो था खिलाफत आंदोलन। ऑप्शन नंबर डी यहाँ बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए बिना देरी के क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं। संगम काल में महाकाव्य शिल्पाधिकारम और मणिमेखलय डैश भाषा में लिखे गए थे। देखिए ये जो लिखा गया था ये तमिल भाषा में लिखा गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। इब्न बतूता एक अरब यात्री और साहसी व्यक्ति था, वह कहाँ का रहने वाला था? देखिए इब्न बतूता जो है ना ये मोरक्को का यात्री था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 6 नंबर देखते हैं। प्राचीन भारत में कल्हण द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी गई थी? देखिए प्राचीन काल में कल्हण ने राजतरंगिणी लिखा था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 7 नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी ऊर्जा गति के साथ बढ़ती है? देखिए तो गति के साथ बढ़ने वाली जो ऊर्जा होती है वो होती है गतिज ऊर्जा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 8 नंबर देखते हैं। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? देखिए राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ये जो मनाया जाता है ये फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। किस मुगल सम्राट ने फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाया था? देखिए फतेहपुर सीकरी को जो है ना अकबर ने अपनी राजधानी बनाया था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। 10 नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्राणी आमतौर पर अपने घोंसले में अंडे नहीं देता है? तो अपने घोंसले में जो अंडे नहीं देता है वो है कोयल। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। कोयल आमतौर पर अपने घोंसले में अंडे नहीं देता है। कोयल जो है देखिए पक्षी वर्ग जो है ना ये एव्स से संबंधित है। ठीक है, ऑर्निथोलॉजी का संबंध पक्षियों के अध्ययन से है। तो अगर क्वेश्चन अगर आता है कि पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है तो ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है, ठीक। इलेवन नंबर देखते हैं, एक पूर्णिमा और उससे अगली पूर्णिमा के बीच की अवधि कितने दिनों से थोड़ी अधिक होती है? देखिए इसका जो ड्यूरेशन है ये लगभग 29.5 डेज होता है, यानी साढ़े उनतीस दिन इसको आप कह सकते हो। क्वेश्चन नंबर 12 की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्या बोला जा रहा है। देखिए कुछ दिनों तक खुले में रखने पर जब चांदी की बनी वस्तुएं किससे बने बनने की वजह से वह काली होने लगती हैं या काली हो जाती हैं। देखिए उसमें क्या मिलाया जाता है, तो उसमें ए जी टू एस मिलाया जाता है, ठीक है। कुछ दिनों तक खुले में रखने से चांदी से बनी हुई वस्तुओं में जो है ना कालापन ए जी टू एस के बनने की वजह से ये इसमें आ जाता है और चांदी जो है ओजोन यानी कि ओ थ्री के कारण काली हो जाती है। अब आपसे जो आपका होमवर्क है ये ए जी टू एस का संक्षिप्त नाम, जिसको हम आम बोल चाल की भाषा में क्या कहेंगे, ये आपको कमेंट करके आपके लिए होमवर्क है, जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, किस तारामंडल के अन्य बिग नाम बिग डिपर, ग्रेट बैरियर और सप्तऋषि है? ठीक है, तो ये जो नाम है ये है सप्तऋषि मंडल का, ठीक है। तारामंडल वो जिसका नाम बिग डिपर या ग्रेट बैरियर या सप्तऋषि है, तो ये सप्तऋषि मंडल में जो तारे हैं उन्हीं को ये कहा जाता है। फोर्टीन नंबर देखते हैं, शुक्र ग्रह का वायुमंडल किस अम्ल से बना है? देखिए शुक्र ग्रह का जो वायुमंडल है ना वो होल एंड सोल, ध्यान रखें सल्फ्यूरिक एसिड का ये बना हुआ है, ये करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं, मैलाकाइट किसका एक अयस्क है? देखिए मैलाकाइट जो है ना, मैलाकाइट तांबे का अयस्क है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल ही हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं, क्या बोला जा रहा है। भारत सरकार ने 2020 में जब पहली बार चीनी मोबाइल ऐप पर बैन लगाया था उसकी संख्या क्या थी? देखिए उसकी संख्या जो है ना हमेशा याद रखें 59 थी, उनसठ, याद रखें इस चीज को भूले नहीं, उनसठ थी, राइट। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह, मार्च 2020 को किस देश में राष्ट्रपति शपथ ग्रहण समारोह के दौरान लगातार विस्फोट हुए? तो वो जो देश जहां पे ऐसा हुआ काम वो है अफगानिस्तान, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। 18, किस प्रदेश की सरकार घरों में आवारा पशुओं के रखने के इच्छुक किसानों को प्रति माह नौ सौ रुपये देगी? तो वो जो सरकार है, राज्य सरकार, वो है यूपी गवर्नमेंट, उत्तर प्रदेश सरकार। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। 19, H D F C bank, H D F C bank का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? देखिए जो नया सीईओ नियुक्त करा गया है वो करा गया है शशिधर जगदीशन को, ए यहाँ करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर देखते हैं, कोविड नाइन्टीन के कारण आईपीएल तेरहवां संस्करण कहाँ इसका आयोजन हुआ? देखिए इसका जो आयोजन हुआ वो यूएई में हुआ, यानी कि यूनाइटेड अरब एमिराट्स में, राइट। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21, भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था नहीं है? देखिए वो जो प्रदेश जहाँ पंचायती राज व्यवस्था नहीं है वो है दिल्ली, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 22, ब्रह्मोस टू किस प्रकार का युद्ध अस्त्र है जो वर्तमान में रूस की एनपीओ मशीनोस्त्रोनिया और भारत के रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा संयुक्त रूप से विकासाधीन है, यानी कि इसरो द्वारा। तो ये जो देखिए यहाँ पे हो जाएगा option number C, hypersonic cruise missile है ये, ठीक। 23, भारत के गवर्नर जनरल का पद निम्नलिखित से किसके द्वारा सूचित किया गया था? तो ये जो सूचित किया गया था ये ध्यान रखें, ये 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा सूचित किया गया था। और सबसे पहला अगर गवर्नर जनरल की बात करें तो वो थे लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक। 24 देखते हैं, भरतनाट्यम की उत्पत्ति किस राज्य में हुई थी? देखिए भरतनाट्यम की उत्पत्ति की अगर हम बात करें तो ये तमिलनाडु में हुई थी, डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 25, किस परमाणु के नाभिक में मौजूद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को किसके रूप में जाना जाता है? तो ये जो जाना जाता है देखिए ये द्रव्यमान के संख्या के रूप में जाना जाता है, सी करेक्ट हो जाएगा। 26 क्या बोल रहा है? देखिए विजयवाड़ा किस नदी के तट पर स्थित है? विजयवाड़ा जो है देखिए ये कृष्णा नदी के तट पर स्थित है, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक। 27 निम्नलिखित से कौन सी गैस विकसित होती है जब इथेनॉल सोडियम के साथ प्रक्रिया करता है? तो वो जो गैस है देखिए याद रखें हाइड्रोजन वो गैस है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 28 देखते हैं, किसी धातु ब्लॉक में मौजूद अदृश्य दरार या छिद्र का पता लगाने के लिए उसके अंदर भेजी जाने वाली अल्ट्रासोनिक तरंगे डैश का उपयोग करके प्राप्त की जाती है। तो किसका प्रयोग करके प्राप्त की जाती है? तो वो देखिए संचारित तरंगों का पता लगाने के लिए प्रयुक्त सूचक का प्रयोग करके, ठीक। क्वेश्चन नंबर 29, डैश को संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित किया गया था। कब ये किया गया था? तो देखिए ये 26 ऑफ नवंबर 1949 को ये अंगीकृत करा गया था। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 30 क्या बोला जा रहा है? देखिए क्वेश्चन नंबर 30 में बोला है निम्नलिखित में से किस गैस का ऊर्जा मान यानी कैलोरी मान सबसे अधिक होता है? तो सबसे अधिक जिसका होता है वो है हाइड्रोजन, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 31 राष्ट्रीय जल सम्मेलन 2020 का आयोजन किस राज्य में हुआ है? देखिए इसका आयोजन जो है इसका आयोजन हुआ है मध्य प्रदेश में, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 32 देखते हैं क्या बोला जा रहा है, एचआरएमएस नामक मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? देखिए एचआरएमएस जो नामक मोबाइल ऐप है इसको लॉन्च किया था भारतीय रेलवे ने, ये यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 33 देखते हैं, सितंबर 2019 में हाउडी मोदी कार्यक्रम अमेरिका के किस शहर में आयोजित हुआ था? देखिए हाउडी मोदी कार्यक्रम जो है ये अमेरिका के ह्यूस्टन में ये आयोजित करा गया था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 34 भारत में कोरोना वायरस का पहला मामला किस राज्य में आया था? देखिए पहला मामला जो कोरोना वायरस का है ये आया था केरल में, आप सभी जानते ही होंगे। 35 देखते हैं, लिसनिंग, लर्निंग एंड लीडिंग किसने लिखी है? देखिए ये जो लिखा है ये लिखा है वेंकैया नायडू ने। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 36 भारत का सबसे पूर्वी राज्य कौन सा है? भारत का जो सबसे पूर्वी राज्य है अगर उसकी हम बात करें तो वो है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि एपी, ठीक है। आंध्र प्रदेश मत पढ़ लेना इसको आप लोग। 37 देखते हैं, एक अवतल लेंस के मुख्य अक्ष के समानांतर स्थित वस्तु से निर्गमित प्रकाश के विकिरण अपवर्तन के बाद लेंस के उसी तरफ किस बिंदु की ओर झुकती हुई प्रतीत होती है? देखिए वो प्रतीत हमेशा होगी, याद रखें, मुख्य फोकस दूरी की ओर, ठीक है। सी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 38 देखते हैं। 38 जो हमारा है, देखिए भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति किसी राज्य के संवैधानिक प्रणाली के विफल होने पर किस दशा में उस राज्य का शासन संभाल सकते हैं? तो वो जो है संभाल सकते हैं आर्टिकल 356 के आधार पर, ठीक है। 39 देखते हैं क्या बोला जा रहा है, खतरे का संकेत देने वाली लाइटों के लिए लाल रंगों का क्यों ही वरीयता दी जाती है, क्यों ही इसको प्राथमिकता दी जाती है? इसका रीज़न जो है, देखिए इसका जो मेन रीज़न ये है क्योंकि लाल रंग के प्रकाश की तरंगदैर्घ्य जो है वो उच्चतम होती है और प्रकीर्णन सबसे लीस्ट होता है, न्यूनतम होती है। 40 देखते हैं क्या बोला जा रहा है। देखिए व्यक्तिगत सत्याग्रह का पालन करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? देखिए वो जो पहले व्यक्ति थे वो थे विनोबा भावे, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 41 मच्छरों के जैविक नियंत्रण के लिए निम्नलिखित से किसका उपयोग किया जाता है? देखिए मच्छरों के जैविक नियंत्रण के लिए गैम्बूसिया का यूज किया जाता है, ये यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 42 भूप्रकृति में पाया जाने वाला दूसरा सर्वाधिक प्रचुर जो तत्व, प्रचुर मात्रा में जो तत्व है वो कौन सा है? देखिए वो जो प्रचुर मात्रा में जो तत्व पाया जाता है वो है सिलिकॉन, डी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। 43 देखते हैं क्या बोला जा रहा है, आवर्त में तत्वों को डैश के क्रम में अवस्थित किया जाता है। तो इसको जो अवस्थित किया जाता है वो है नाभिक में बढ़ते हुए आवेशों के लिए, ठीक है, ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 44 क्या बोला जा रहा है। देखिए 44 में किसी, यदि किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति 100 हर्ट्ज है तो इसका आवर्तकाल ज्ञात कीजिए। क्या होगा इसका आवर्तकाल? देखिए इसका आवर्तकाल जो होगा हमेशा याद रखें 0.01 सेकेंड्स होगा। ए हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 45 कौन सा उपग्रह भारत की पहली बहुतरंग दैर्ध्य अंतरिक्ष वेधशाला के रूप में समर्पित है? तो ये जो समर्पित है याद रखें एस्ट्रोसैट के रूप में समर्पित है। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 46 किसी परिपथ में बहने वाली धारा को मापने के लिए मीटर को कैसे जोड़ा जाता है? देखिए इसको जोड़ा जाता है वो है श्रेणी के रूप में, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा हमारा। 47 देखते हैं, 47 में क्या है, भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा का नाम क्या है? देखिए भारत और चीन के बीच की जो सीमा रेखा है उसको याद रखें मैकमोहन रेखा बोलते हैं।
सी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। 48 देखते हैं, रक्त के उचित स्कंदन क्लांटिंग के लिए निम्नलिखित में से किस विटामिन की आवश्यकता होती है? देखिए तो वो जो विटामिन है वो है विटामिन के, हमेशा याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 49, बायोगैस बहुत अच्छा ईंधन होता है क्योंकि इसमें डैश मीथेन होता है। कितने परसेंट मीथेन होता है भाई? देखिए याद रखें हमेशा इसके अंदर जो है ना 50 से 60 परसेंट मीथेन पाया जाता है। 50, सूर्य और मंगल ग्रह के बीच दूरी कितनी है? देखिए सूर्य और मंगल ग्रह के बीच की जो दूरी है ना वो है दो सौ सत्ताईस दशमलव नौ मिलियन किलोमीटर्स, ठीक है। 51, डैश पत्तियों के एपिडर्मिस में पाई जाने वाली संरचनाएं हैं जो वाष्पोत्सर्जन और गैसीय अंतरण की प्रक्रिया को नियंत्रित करती है, तो वो क्या हो जाएगा? देखिए याद रखें हमेशा स्ट्रोमेटा वो होगा, सी करेक्ट हो जाएगा। 52, टोंगा की खाई यानी ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? देखिए टोंगा की खाई या टोंगा ट्रेंच की अगर हम बात करें तो वो है प्रशांत महासागर में। ए यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 53, राष्ट्रकूट का शाही प्रतीक क्या था? देखिए राष्ट्रकूटों का जो शाही प्रतीक की अगर हम बात करें तो वो था इंगन, ठीक है। राष्ट्रकूट का शाही प्रतीक गोल्डन ईगल था, ठीक है, याद रखें गोल्डन ईगल इनका शाही प्रतीक था। और राष्ट्रकूट राजवंश के जो संस्थापक थे वो दंती दुर्ग था और इसकी स्थापना सात सौ तिरपन ईस्वी में करी गई थी। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट के राजा कृष्ण फर्स्ट ने ही करवाया था, ये हमेशा याद रखें। और राष्ट्रकूट वंश का अंतिम अगर शासक पूछा जाए तो वो था कृष्ण थर्ड, ठीक है। और चेर वंश का राजवंशीय प्रतीक जो है तीर धनुष था, पांडव वंश का राजकीय प्रतीक मछली था और चोल वंश का राजकीय प्रतीक बाघ था। तो यहाँ इन सारे ऑप्शंस का आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा। 54 नंबर देखते हैं, पौधों के स्वस्थ विकास के लिए पोषक तत्वों के रूप में मिट्टी में जो पदार्थ जोड़े जाते हैं उन्हें डैश कहा जाता है। तो भैया उनको याद रखें उर्वरक कहा जाता है, डी करेक्ट हो जाएगा। 55 चेक कर लें, संक्रमित कोशिकाओं से अन्य गैर संक्रमित कोशिकाओं की रक्षा के लिए संक्रमित कोशिकाओं कौन सी प्रोटीन स्रावित करती हैं? तो वो जो प्रोटीन स्रावित करती है वो है इंटरफेरॉन, सी करेक्ट हो जाएगा। 56, दिल्ली के किस सुल्तान को उसके शासनकाल के दौरान साहसी, सा, साहसिक फैसले लेने के लिए जाना जाता था? देखिए तो वो जो सुल्तान है जिसे साहसिक फैसले लेने के लिए जाना जाता था वो था मोहम्मद बिन तुगलक यानी एम बी टी, याद रखें हमेशा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। 57 चेकआउट करते हैं भाई, संवैधानिक कानून अधिकारों के लिए आदेश जारी करने की शक्ति किस न्यायालय के पास होती है? देखिए याद रखें ये जो शक्ति है हमेशा याद रखें उच्च न्यायालय के पास होती है, सी करेक्ट हो जाएगा। 58, वेनेजुएला के घास के मैदान को और किस रूप में जाना जाता है? देखिए वेनेजुएला के घास के मैदानों को लानोस के रूप में भी जाना जाता है।
वेनेजुएला के घास के मैदान को जो है लनोस के रूप में जाता है और दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना में विस्तृत घास के मैदान को पेम्पास कहा जाता है। कहाँ के? तो दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना के घास के मैदानों को। 59 एशिया की सबसे लंबी नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? देखिए एशिया की सबसे लंबी नदी की बात करें तो वो है यांगत्सेक्यांग नदी, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। तो एशिया की सबसे लंबी नदी यांगत्सेक्यांग नदी है। यह नदी एशिया की सबसे बड़ी नदी तथा दुनिया की चौथी सबसे बड़ी नदी है। इसका जो फैलाव है वो लगभग संतावन हजार नौ सौ संतानवे किलोमीटर तक में फैला हुआ है। और ब्रह्मपुत्र नदी भारतीय अपवाह तंत्र की सबसे बड़ी नदी है जिसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है, याद रहे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, साठ नंबर। मंत्रिपरिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या का निर्धारण किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा किया गया? देखिए इसका निर्धारण जो है इक्यानवेवां संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा ये करा गया, जिसके तहत मंत्रिपरिषद में अधिकतम लोकसभा सीटों के पंद्रह परसेंट, कुल सीटों का पंद्रह परसेंट ही हो सकता है। राज्य मंत्रियों की अधिकतम संख्या संबंधित विधानसभा की कुल संख्या का वहां भी पंद्रह परसेंट हो सकता है। और इसके अपवाद भी हैं। क्या अपवाद है? जो छोटे राज्य पर लागू होते हैं जहां मंत्रियों की संख्या न्यूनतम बारह हो। अगर कहीं पे मान लो जो है बहुत ही कम मात्रा में वहां पे जो है सीटें हैं तो वहां पे मंत्रियों की न्यूनतम संख्या बारह रखी जा सकती है, तब वहां पे पंद्रह परसेंट वाला क्राइटेरिया फॉलो नहीं होगा। इकसठ देखते हैं, चौदह जून 2020 को किस मशहूर अभिनेता का निधन हो गया? देखिए जो मशहूर अभिनेता थे वो थे सुशांत सिंह राजपूत, इन्होंने सुसाइड कर लिया था। 62 देखते हैं, किस रेलवे स्टेशन द्वारा यात्रियों की थर्मल स्क्रीनिंग के लिए रोबोट अर्जुन कैप्टन लॉन्च किया गया? तो वो जो है वो है, याद रखें हमेशा, Pune station. Option number D हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 63, हाल ही में बिहार खादी मॉल का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? देखिए बिहार खादी मॉल का ब्रांड एम्बेसडर पंकज त्रिपाठी को बनाया गया है, ये हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 64, छात्रावास के लिए आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? देखिए भारत का जो पहला राज्य बना वो था उड़ीसा, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 65, कोरोना के कारण किस राज्य सरकार ने छात्रों के लिए एक टू खेलो एक टू पढ़ो योजना शुरू की है? देखिए वो जो है वो राज्य है वो त्रिपुरा, बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 66, क्या बोला जा रहा है? निर्वाचन क्षेत्र के परिसीमन का अधिकार किस प्रकार के बहुमत द्वारा किया जाता है? देखिए याद रखें हमेशा ये सामान्य बहुमत के द्वारा ही करा जाता है, बी करेक्ट हो जाएगा। 67, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? देखिए दूसरा गोलमेज सम्मेलन की अगर हम बात करें तो ये हुआ था 1931 में, ठीक है। दूसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था। तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ था, ठीक है। पहला कब हुआ था? पहला गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से जनवरी 1931 के बीच में ये हुआ था, ठीक है।
दूसरा गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 तक ये हुआ था। तीसरा गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर से 24 दिसंबर 1932 तक ये हुआ था। तीनों गोलमेज सम्मेलन लंदन में ही आयोजित हुए थे, जिसमें दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भी 1931 में लंदन में जेम्स पैलेस में हुआ था। इस सम्मेलन में गांधी जी कांग्रेस का नेतृत्व करा था। सिर्फ यही इकलौता ऐसा सम्मेलन है दूसरा गोलमेज सम्मेलन जिसमें गांधी जी या पंग, या कांग्रेस के किसी नेता ने शिरकत करा था। ठीक, 68 आईपीपीबी का पूर्ण रूप क्या है? देखिए इसका जो पूर्ण रूप है वो है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। ठीक है, ये हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 69, डैश पोषण को साधारण अकार्बनिक पदार्थों को ग्रहण कर कार्बनिक अणुओं को संश्लेषण के रूप में परिभाषित किया जाता है। कौन सा है वो? वो है स्वपोषी। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। 70 नंबर देखते हैं, पुडुचेरी किस उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है? देखिए पुडुचेरी जो है वो याद रखें मद्रास उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ये करेक्ट हो जाएगा। 71, जल जनित बीमारी निम्न में से कौन सी है? देखिए जल जनित बीमारी की बात करें तो वो है कालरा यानी कि हैजा, ये हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 72 देखते हैं क्या बोला जा रहा है, कराधान का निपटान करने वाले वित्त विधेयक के संबंध में संसद के किस सदन में एक विधेयक पेश किया जाता, पेश किया जा सकता है? तो वो जो विधेयक है वो है लोकसभा, सी करेक्ट हो जाएगा। 73, निम्न में से किसके अनुसार अर्थव्यवस्था में आवश्यक वस्तुओं का कुल मूल्य हमेशा आपूर्ति के कुल मूल्य के बराबर होता है? तो वो जो है याद रखें वालरस का नियम है, बी करेक्ट हो जाएगा। 74, भारतीय संविधान के अनुसार राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम एज, न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो न्यूनतम एज की अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए 35 ईयर्स, ये हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 75 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिकाओं में मौजूद है? तो वो जो पादप कोशिकाओं में जो मौजूद है वो है लवक यानी कि प्लास्टिड्स, बी यहाँ हमारा एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं, प्रस्तावना शब्द का अर्थ क्या है, मतलब क्या? देखिए प्रस्तावना शब्द का जो अर्थ है वो है संविधान का परिचय, सी करेक्ट हो जाएगा। 77, नील नदी कहाँ गिरती है? भाई देखिए नील नदी जो गिरती है वो है भूमध्य सागर में, ये यहाँ करेक्ट हो जाएगा। नील नदी भूमध्य सागर में गिरती है और नील नदी जो विक्टोरिया झील से निकलती है, याद रखें नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदियों में से एक है। 78 देखते हैं, कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश के लाहौल जिले को लेह से जोड़ता है? तो वो जो दर्रा है वो है बाडालाचा दर्रा, ए करेक्ट हो जाएगा। 79 अब हम चेकआउट कर लें तो 79 देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किस योजना के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका सुरक्षित सुनिश्चित करने के लिए प्रत्येक परिवार को प्रतिवर्ष 100 दिनों का वेतन आधारित रोजगार प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है, वो कौन सा है?
तो वो याद रखें हमेशा, वो है महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना यानी कि मनरेगा, ठीक है, याद रखें, ठीक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा 80 नंबर, निम्न में कौन बंदा बहादुर के रूप में प्रसिद्ध था? देखिए बंदा बहादुर के रूप में जो प्रसिद्ध थे वो थे बंदा सिंह, बी यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। 81 देखते हैं, रुद्रसागर झील किस राज्य में स्थित है? रुद्रसागर झील की अगर हम बात करें तो वो त्रिपुरा स्टेट में है, ए करेक्ट हो जाएगा। 82 विश्व अर्थव्यवस्था के साथ किस देश की अर्थव्यवस्था के एकीकरण को कहा जाता है? तो ये जो कहा जाता है, याद रखें, ये कहा जाता है वैश्वीकरण को ही कहा जाता है। विश्व अर्थव्यवस्था के साथ साथ किसी देश के अर्थव्यवस्था के एकीकरण को वैश्वीकरण कहा जाता है। डी करेक्ट हो जाएगा। 83 पौधे में वाष्पोत्सर्जन की दर मापने के लिए किस उपकरण का यूज किया जाता है, उपयोग किया जाता है? तो वो जो उपकरण है वो है गैनोंग पोटोमीटर, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक। 84 देखते हैं, संसदीय व्यवस्था में सरकार का मुखिया कौन होता है? देखिए संसदीय व्यवस्था में याद रखें सरकार का जो मुखिया होता है वो प्रधानमंत्री होते हैं, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए 85 किस अनुच्छेद के तहत समान नागरिक संहिता का उल्लेख किया गया है? तो वो जो अनुच्छेद जिसके तहत समान नागरिक संहिता का उल्लेख जो किया गया वो है अनुच्छेद 44, बी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 86 देखते हैं, एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी 18 किलोमीटर घंटा की गति से 8 मिनट में तय करता है, यदि वह दूरी वह यही दूरी 6 मिनट में तय करना चाहे तो उसकी गति क्या होगी? याद रखें उसकी गति जो होगी वो 24 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी, ए यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 87 चेकआउट करते हैं हम। 87 में क्या बोला जा रहा है, एक मूलधन का तेरह होल एक बटा दो परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से 4 वर्ष में मिश्र धन 3080 हो जाता है, तो मूलधन ज्ञात कीजिए, मूलधन क्या होगा? तो मूलधन जो है याद रखें 2000 रुपये हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा हमारा। 88 यदि ए का 15% बी के 20% के बराबर है तो ए का 25% बी के कितने परसेंट के बराबर होगा? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा thirty three whole one by three percent, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 89, यस चलिए यहाँ है, एक टैंक को 3 घंटे 30 मिनट में भरने के लिए 8 पाइपों की आवश्यकता पड़ती है। यदि इसी प्रकार कि केवल 6 पाइप का प्रयोग किया जाए तो टैंक जो है कितने समय में भरेगा? देखिए ये जो टैंक जो भरेगा वो याद रखें 4 घंटे 20 मिनट भरेगा, ठीक है। और आप सभी इस मैथ से क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लें और खुद से जरूर जरूर सॉल्व आउट करें। 90 नंबर देखते हैं, 30 लड़कियों की औसत आयु 13 वर्ष है, जिसमें प्रथम 18 लड़कियों की औसत आयु 15 वर्ष है, जो अवशेष 12 लड़कियों की औसत आयु ज्ञात कीजिए। देखिए 12 लड़कियों की जो औसत आयु हो जाएगी वो 10 ईयर्स हो जाएगी, बी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। 91 देखते हैं, 91 में क्या बोला जा रहा है, वर्ष 2020 में इनमें से किसे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार नहीं मिला है? देखिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जिन्हें नहीं मिला है वो है ईशांत शर्मा, बी करेक्ट हो जाएगा। बाकी सभी जो लोगों को मिला है, रोहित शर्मा, विनेश फोगाट, रानी रामपाल, इन तीनों को।
92 हाल ही में किस मशहूर नृत्यांगना का 101 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो वो जो मशहूर नृत्यांगना थी वो थी अमला शंकर, बी करेक्ट हो जाएगा। 93 फिल्म शोले में शूरमा भोपाली का किरदार निभाने वाले किस हास्य कलाकार का निधन हो गया? तो वो जो हास्य कलाकार थे वो थे जगदीप, सी यहाँ हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं 94 भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस देश के बीच पहली बौद्ध सर्किट ट्रेन चलाने की घोषणा की है? तो पहली बौद्ध सर्किट ट्रेन चलाने की जो घोषणा की गई है वो है नेपाल गवर्नमेंट द्वारा, सी करेक्ट हो जाएगा। 95 किस राज्य की सरकार ने हाल ही में दो अधिक बच्चे वाले लोगों की सरकारी नौकरी नहीं देने वाली नहीं देने का फैसला लिया है? मतलब किस राज्य सरकार ने स्कीम निकाला है कि दो से अधिक अगर बच्चे होंगे जिन्हें उन्हें सरकारी नौकरी नहीं दिया जाएगा, तो वो जो सरकार है वो है असम गवर्नमेंट, सी करेक्ट हो जाएगा। 96 किस पड़ोसी देश ने हाल ही में भारत के साथ डाक सेवा बंद की है? तो वो जो पड़ोसी देश है वो है पाकिस्तान, डी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 97 बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? देखिए बीसीसीआई के जो नए अध्यक्ष की हम बात अगर करें तो वो नए अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली, डी यहाँ करेक्ट हो जाएगा। 98 चेकआउट करते हैं, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में किसानों और मजदूरों के लिए अटल कैंटीन योजना की घोषणा की है? तो अटल कैंटीन योजना की जो घोषणा हुई है वो हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा हुई है, एक करेक्ट हो जाएगा। 99 क्रिकेट की सभी प्रारूप में 100 मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? देखिए 100 मैच खेलने वाले विश्व के पहले खिलाड़ी याद रखें रॉस टेलर बने हैं, एक करेक्ट हो जाएगा। 100 नंबर देखते हैं, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में सोने का विशाल भंडार खोजा गया है? तो उत्तर प्रदेश का वो जिला जहां पे सोने का विशाल भंडार खोजा गया है वो है सोनभद्र, ए यहाँ करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा The Platform का प्रैक्टिस नंबर 25 जिसका कट ऑफ था 72 मार्क्स। उम्मीद करता हूँ आप सब इसके जो कट ऑफ है इसको आपने टच किया होगा और इसमें बेहतरीन परफॉर्म आपने करा होगा। कमेंट करके अपने स्कोर जरूर बताएं और डोंट फॉरगेट कि आप लाइक करें और अपने अटेंडेंस को दर्ज करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.